हेलो, वेलकम टू स्टेडी सब्गर। अगर आप भी पेसी टीचिंग गुश्मेंट एक्जाम की तैयारी कह रहे हैं, तो आप अशियातिक इंपोर्टेंस को जाते हैं, तो इसी सीरीज में आज हम लोग क्लासिक्स स्टेंडर्ड नाग्लिक सास्ट रेसिविक्स का चैप्टर पिछले चैप्टर में ग्राम इन जीवन यापन के सौरूप को पढ़ चुके हैं, और उसमें हम लोग जाने कि ग्राम उनके लोग कौन कौन सा कार्ज करके अपने आजीविका चलाते हैं, और इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि शहर में रहने वाले लोगों का तो कहते हैं कि शहर में जिन्दगी कभी रुकती नहीं तो हम लोग क्या करें गें गेंगे अब शहर के बारे में पढ़ेंगे, कि वहां पे किस तरह से रोजकर और कमाई होती है तो यहां पिस चैब्र में क्या है, कि wurdُ इ wiring एक्जंपल के माधम से समझाया की है, बहुत से जो है लोग मिल जाएंगे तो क्या हुआ कि यहां पर जो राइटर है उन्हेंने बता है कि जैसे ही वो घर से निकले तो उन्हें क्या देखा कि मुख सरब की तरफ मुरे तो देखा कि काफी चहल पहल थी सबजी और फल बेचने वाले जो है अपने ठेले पर सबजी और फल सजा रहे थे तो महीं क्या है कि सबजी और फल वाला घर घर बेचने के लिए अपना ठेला लिये जा रहा था महीं एक महिला बेचने के लिए टोकरी में कुछ पूजा सामगडी लेकर बैठी थी तो यहां जो है एक फुर्फात का चित्र दिखाया गया है कि कैसे वहाँ पे सामान बेचा जादा था मैं ही दूसरे चित्र में क्या है कि अखबार विक्रेदाओं का चित्र है नीचे चर्मकार का चित्र है और उसके नीचे जो है नाई का चित्र है तो यहां किया है कि दिया हुए चाप्टर में कि सरक के दूसरी तरफ एक वैक्टी जो है टेबल पर कई तरह कि क्या अखबार रखकर बेच रहा था तो कुछ लोग अखबार पर रहे थे, कुछ लोग खरीद कर ले जा रहे थे पास में एक पेड़ था जिसके निकटिक मंदिर था, पेड़ के नीचे मोची अपना टीन के बकसे से सामान निकल रहा था पास में एक नाई अपना काम शुरू कर चुका था, थोड़ी दूर पर एक सैलून था जहां कुछ नौजवान दाड़ी बनवाने और केश काटने के लिए जा रहे थे सरक के किनारे बैठा नाई कम ही पैसे में दाड़ी बना देता था सरक से थोड़ी दूर जाकर एक बैठी ठेला पर तरह तरह के बरतन जैसे थाली का टोड़ी चाई छना का पादी बेच रहा था जिससे क्या है जिसे हम लोग पराया इस्तमाल करते हैं और ये सभी लोग कैस्वारोजगार में लगे हुए थे कोई दूसरा बैक्ति उनको रोजगार नहीं देता था और उन्हें क्या है अपना काम स्वैंग ही संभालना पड़ता था ये स्वैंग वोई ये योजना बनाते थे कि किन किन चीजों को बेचे माल कितना खरीदे कहां से खरीदे और अपनी दुकान कहां लगाए उनकी दुकाने क्या होती थी कि अस्थाई होती थी और कभी ये सड़क के किनारे चादर या चटाई बिचा कर दुकान लगा लेते हैं तो कभी खंबो पर तिरपाल या प्लास्टिक चढ़ा कर दुकान लगाते हैं ये रोज खरिदते हैं रोज बेशते हैं और इनकी जो है कमाई कम होती है इनकी आई जो है मजदूरों जैसी है परी अपना वैवसाइट खुद चलाते हैं और इन सबी बैपारी को कहते हैं कि पट्री वाला बैपारी कहा जाता है ये बैपारी सरकों के किनारे फुटपात पर रखकर अपना सामान बेशते हैं और ये अपने दुकान ऐसे स्थानों पर लगाते हैं जहां फूब भीड़े रहती है इनके दोरा बेची जानने वाली बस्तों में दैनी उप्योग की होती है और ग्राहों को के लिए से सामान खरिदना बहुत आसान होता है क्योंकि जब भी हम कहीं आते जाते हैं तो प्रया ये रास्ता के किनारे ही बैठे होते हैं और बिना आधिक समय ब्याई कि हम आसानी से मन पसंद सामान खरिद सकते हैं तो क्या होता है कि पट्री वाला बैपारी अगर पूछा जाएगा, तो क्या होगा इसका आंसर कि यह बैपारी सड़ा के किनारे फुटपाद पर रखकर अपना सामान बेसते हैं और इनका जो आई होता है वो भुट कम होता है ठेले वाले जो चीजे बेजते हैं वो अकसर घर पर उनके परिवार वाले बनाते हैं जैसे एक्जामपल कहले कि सर्क पर गुप चुप समोसा चाट भूंजा आदी तो यह ज़्यादा तर क्या है घर पर ही तयार किया जाता है इन कारियों के पास कोई सुरक्षा नहीं होता है पुलिस या नगर निगाम वाले जो है इनने तंग भी करते रहते हैं और अकसर उन्हें दुकान हटाने के लिए कहा जाता है हमारे देश के शहरी इलाकों में में लगवग क्या है कि एक कड़ों लोग फुटबात और ठेलो पर सामान बेशते हैं बहुत सी जगों पर इस काम को यातायात और पैदल चलने वाले लोगों के लिए क्या है कि एक रुकावर की तरह देखा जाता है लेकिन कुछ संस्ताओं के प्रयास से अब इसको सभी के लूपी होगी और आजी भी का कमाने के अधिकार के रूप में देखा जा रहा है कानून में बदलावाने से उनके पास काम करने की जगह होगी यातायातिमगों का आवागमन भी क्या है कि सहज रूप سے हो पायगा तो यहां पर जाह है कि एक रिक्षाचालो जीवस Ge 저도 शह में रहता एक रिक्षाचालो इसके जीवन को बताया गया है तो क्या है जाए कि गाउं से काफी लोग, उनका नाम क्या है, स्याम-नरायन है और उनके जीवन के एक्जामपल से समझाया गया है तो इस चित में हम देख सकते हैं कि एक डिक्षा चालग कचित रहे तो क्या कि गाउं से काफी लोग काम की तलाश में शहर आते हैं उसी में श्याम नरायन भी क्या है कि एक श्याम नरायन भी एक है वो भभवा जिले के क्रीसक मजदूर है उसके पास जमीन नहीं है गाउं में साल भर खेती में मजदूरों के आवसिकता नहीं होती है ये फसल जो है कटाई बुवाई के समय गाउं में काम करते हैं और इस काम से जो कमाई होती है, उससे परिवार का खर्च नहीं चल पाता। इसलिए जब खेतों में काम नहीं मिलता, तो ये शहर आका रिक्षा चलाते हैं, और ये इनका प्रति दिन का काम है, कि इन्तों तब्यास हराब होने की स्थीति में कहता है, और इसी रिक्षा वाले रात गुजारते हैं, और रोज देर सो से 200 रुपया इनकी कमाई होती है, अगर इनका अपना रिक्षा नहीं होता, तो ये रिक्षा का भारा प्रति दिन 30 से 35 रुपया रिक्षा मालिक को दे देते हैं, और प्रति दिन 70 रुपया खाने वंग अन्य जरूरतों में खर्च हो जाते हैं, और बाकी पैसा ये परिवार के लिए बचा लेते हैं, 20-25 दिनों में क्या है एक बार परिवार से मिलने गाउं भी चले जाते हैं, और इसी पैसे से परिवार का जीवन यापन चलता है, कभी-कभी इनके घर की महिलाएं भी मजदूरी करके कुछ कमा लेती हैं, तो बाजार में क्या है अब बाजार में देखेंगे कि जब हम बोरिंग रोड बाजार पहुंचे तो दुकाने खुलने शुरू हो गए थी, लेकिन तिवार के कारण वहाँ बहुत भीर हो चुकी थी, वहाँ कपड़े चफल बरतन बिजली के सामान मिठाए आधी की दुकानों की लंबी कतार थी, तो हम लोग एक रेडिमेट कपड़े के शोरूम में गये हैं, वहाँ से कुछ कपड़े लेने थे, तो यह क्या था कि यह तीन मंजिला शोरूम था, और हर मंजिल पर अलग अलग परकार के कपड़े थे, और बाजार में एक दो डॉक्टर की क्लिनिक भी थी और वहाँ लोगों की भीर थी, यह देख सकते हैं, यह बहुमंजिला दुकान का एक चित्र दिया है, और यह बड़े कपड़े की दुकान का एक चित्र है, तो बड़ी दुकान में क्या था, जिसमें प्रमोद और अंसु है, उनके बीच कनफरसेशन के माध्यम से समझाया गया है, जहना? तो प्रमोद जो है, वो दुकानदार है, तो उसने कहा कि, पहले मेरे पिता जी वो चाचा जो है, एक चोटी सी दुकान चला दे थे, और अभिबार और तेवारों के अबसर पर जो है, मैं अपनी माँ के साथ उनकी मदद करता था, और अपनी सनातक की पढ़ाई पूरी करने के बाद, जो है, मैंने भी काम करना शुरू किया, और इस समय के है, मैं अपनी पतनी अंशु के साथ जो है, ये शोरूम चलाता हूँ, तो अंशु कौन है, ये प्रमोद की पतनी है, तो अंशु क्या कहा कि, हमने कुछ साल पहलो शोरूम खोला है, मैं ड्रेस डिजाइनर हूँ और मैं इसके साथ बूटिक भी चलाती हूँ, मैंने इसी की पढ़ाई की है, आज कल युवावर्द था बच्चे आकरसक कपड़े पहना पसंद कहते हैं, और इसी को ध्यान में रखकर हमने रेडिमेंट कपड़ों का आकरसक र हमारे बैपार में कहवें बढ़ोती हुई, और इससे हमारा जीवन इस तर उंचा हो गया है, हमने एक कार भी खरी दिया और एक मकान भी बनाया है, जो बाजार से कुछ दूरी पर है, पर मोद और अंसु जैसे बहुत सारे लोग हैं, जो शहरों में अपनी दुकानी चलाते आदि, कुछ लोग जो है दुकान किराए पर लेते हैं, इन्हें दुकान का माली कभी कभी दुकान खाली करने या किराया बढ़ाने के लिए कह सकता है, इनकी सुरक्षा अपनी दुकान वालों से कुछ कम होती है, लेकिन इनकी भी कमाई क्या होती है, कि अच्छी होती है, यह दुकाने क्या है कि पक्की होती है और इनके पास नगर निगम के लाइसेंस होते हैं। नगर निवगम के अनुसार इनकी दुकान सब्ता में एक दिन बंद होती है और उधारन के लिए कुछ बाजार की दुकाने रविवार को, कुछ सौंबार को तो कुछ मंगलवार को बंद रहती है। इन बाजारों में कहें कि छोटे-चोटे दफ्तर और अन्य दुकाने भी है, जिसमें कहें कि कूरियर, PCO, जो फोन कहोता है, फोटो-इस्टेट आदी की सूपी दाहें भी देती है. अब फैक्टरी के बारे में बात कहते हैं कि फैक्टरी में क्या होता है, जो राइटर है, उनको क्या है, कि उनको हाथों की कढ़ाई वाला जो है, एक चादर खरीना था, वो लोग एक क्या है, एक फैक्टरी में गए, तो क्या कहता है, कि फैक्टरी कहते है, शहर के एक कोने मे तो उनन क्या फैक्टरी जाने के लिए रिक्षा किया और स्टैंड से क्या है कि फैक्टरी के लिए चल पड़े और क्या है कि बस में क्या था कि बस में काफी भीड थी क्यों भीड थी क्यों भीड थी क्योंकि फैक्टरी में काम करने वाले बहुत सारे लोग इसी बस पर थे औ और प्रति दिन काम करने वाले मजदूर या मिस्तिरी जो है और यह जो लेबर है वो प्रति दिन काम करने वाले मजदूर है या मिस्तिरी है। पुछ जहां भवन बन रहे होते हैं, वह मजदूरी करते हैं। कुछ घरो दुकानों में रंगाई पुताई इका भी काम करते हैं। कुछ लोग टेलीफ़ून की लाइन और पानी की फाईब के लिए खुदाई का काम करते हैं... लेकिन कहा है कि इनको हमेसा काम नहीं मिलता है तो ऐसे काफी अनियमित जो है मजदूर भी है जो शहर में होते है तो यहां जो है दो चीत्र दिया है और यह लेबर चौक का चीत्र है तो कुछनेर में क्या होता है कि वो लोग फैक्टरी पहुंच चेक थे और फैक्टरी में घुसे तो उसने क्या पाया कि इस काम में बहुत सारे लोग लगे हुए थे छोटे मोटे काम जो है वैक्ट्रियों में बटे हुए थे और यहां हाथ और मसीन दोनों से यह काम हो रहा था कुछ लोग नाप कर कपड़े काट रहते तो कुछ क्या कर रहते है कढ़ाई कर रहते है कुछ उसमें से डिजाइन चाप रहते है कुछ पैकिंग में लगे हुए थे तो फैक्ट्रिय में जो काम हो रहता है कि हाथ और मसीन दोनों से हो रहता है इसमें कुछ लोग क्या कर रहते है कपड़े नाप कर काट रहते है उसमें से कुछ कढ़ाई कर रहते है कुछ डिजाइन चाप रहते है और कुछ फैकिंग में लगे हुए थे तो फैक्टरी में उनने क्या देखा कि आकंचा जो है वो चादर बनाने वाले एक बड़े कार खाने में काम करती है और जिस कार खाने में वो काम करती है वहाँ से चादर बड़े बड़े थोक एवंग फुद्रा बैपारियों के यहां जाता है और सिर्थ बिहार में ही नी बलकि बिहार के बाहर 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 रुपया देर तक काम करने का मिलता है। कुछी कारीगर ऐसे हैं जिने इस्थाई रूप से रखा जाता है। और आकंशा जैसे बहुत सारे कारीगर को बरसात में कारी मुक्त कर दिया जाता है। और करीब 3-4 मेहने के लिए उनके पास क्या होता है कोई काम नहीं रहता है। तो आकंशा की तरह बहुत सारे लोग इस कारखाने और अन्ने जगों पर हैं जिने वर्स भर काम नहीं मिलता है। और यह अनिमियत आनियमित रूप से काम में लगे होते हैं। यह बचे वे समय में दूसरा काम धूनना परता है और ऐसे लोगों की नौक्रियां इस्थाई नहीं होती है। अगर कारिगर अपनी तनखा या परिस्थितियों के बारे में सिकायत करते हैं तो उन्हें निकाल दिया जाता है। और नौक्री की कोई सुरक्षा भी नहीं होती है। दूसरे दिन यह लोग एक बैंक में गये थे। बैंक एक ऐसी जगह पर था। जहां चारों तरफ बड़ी बड़ी इमारत थी और स्वापिंग कंप्लेक्स भी था। कार पारकिंग भी थी और यहांपे काम करने वाले लोग छे दिन काम पर जाते है। लोग स्थाएं करमेचारी जो hex होने के खारण के निमनलिखित फाएद़े भी है तो अंगे बड़ापके के लिए बचतनिकी minutes है। और इस बच्छत पर कहा है उनको ब्याज भी मिलता है, तो नौकरी से सेवा निम्रित होने पर रिटार्नेट के बाद ये पैसा मिल जाता है, और सेवा निम्रिती के बाद भी नियमिद पिंसेंग वो सरकार देती है, अब कास क्या है कि राविवार और अन अफफर वितेवारो में जो उनको छुट्टी मिलती है और बारसी चुट्टी के रूप में भी कुछ दिन मिलते हैं परिवार के लिए जो चिकित्सा सुब्यदा है तो सरकार एक सीमा तक कर्मिचारी और उनके परिवार के सदस्टों के इलाज का खर्चा उठाती है और इस तरह के कई कर्मिचारी है जो किसी कंपनी में या किसी सरकारी कारियले में काम करते हैं जैसे सची वाले सिच्छा विभाग दूर संचार विभाग तथा भारत सरकार एंगराज सरकार के उपकरम में काम करने वाले कर्मिचारी आ दी यहां उन्हें नियमित और इस्थाई कर्मचारी के तरह रोजगार मिलता है उनका विभाग ये उनकार ये जो है वो तैह होता है उनको समय पर बेतन मिलता है और काम नहीं होने पर भी उन्हें क्या है अनियमित मजदूरों की तरह निकाला नहीं चालता है इसमें एक नौकरानी जो है काम करने वाली नौकरानी जो है उनके बारे में बताया गया है तो उनका नाम क्या है कि सरला है तो सरला क्या करती है कि यहां बहुत सारे लोग है जो अपने घरों में सेवा देते हैं और यह दूसरे के घर में जाकर बर्तन साफ करना, जाड़ू देना, पूछा लगाना आधी काम करती है और इन्हीं में से कुछ बच्चों के स्कूल जाने के लिए बस इस्टन तक छोड़ने तथा लाने का काम करती है इन्हें इनके मालिक महिने में पैसा देते हैं और इस्टन परिस्टि जैसे फुद बिमार पढ़ने या परिवार में किसी बिमार पढ़ने पर शादी बिबापर देवारों के अबसर पर अतिरिक पैसा भी देते हैं और साल में दो बार इने कपड़ा भी दिया जाता है तो यहाँ पर एक चित्र दियावा है जिसमें कहें घरेलू कामगार में हिला का जो एक चित्र दियावा है तो इसी तरह यह चाफ्टर जो यहाँ पर एंड हो रहा है यहाँ पर हम लोग सहरी जीवन यापन के स्वारूप को समझा कि उनका जीवन किस तरह से है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब करें और अपना जो सुझाओ है कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, वीडियो को शेयर करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद